Hello VR Family 11 Vlogs, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सूजी और आलू से idli. तो इसके लिए लिया हुआ है मैंने एक कटोरी सूजी और एक कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने दही लिया है। दही अगर खट्टी है तो आधे कटोरी हम दही लेंगे, अगर दही नॉर्मल है तो एक कटोरी चल जाएगा। देन अब हम इसको इसको मैं मिला लेती हूँ अच्छे से। इसको मिक्स करने के बाद थोड़ा अभी गाढ़ा लग रहा था तो इसमें पानी डाल के हम एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी में जो बैटर होता है उस तरह का बना के हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे, ताकि सूजी जो है वो 10 मिनट में अच्छे से फूल जाए। इसको रख देते हैं 10 मिनट रेस्ट करने के लिए, तब तक ये फूल जाएगी। इसके बाद एक मैंने बॉल लिया है, बॉल में मैंने दो उबले हुए आलू लेंगे। आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे। अगर गर्म आलू है तो मैशर से मैश कीजिए, अगर नॉर्मल ठंडा हो गया है, ज़्यादा ठंडा नहीं, अदरवाइज़ गुठलियाँ पड़ सकती हैं, तो नॉर्मल जैसे कि हाथ टेम्परेचर कर सके। अब मैंने इसमें लिया हुआ है दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालते हैं, एक छोटी प्याज कटी हुई डालते हैं इसमें, नमक एज़ पर टेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, ये टोटली ऑप्शनल है, चाहे तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। देन इसमें जवाइन और मंगरेल डालेंगे हाफ टी स्पून। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अच्छे से एक डो तैयार कर लेंगे, इसका आलू का डो तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गए। इस टाइम में आप चाहें तो जो भी वेजिटेबल पसंद है, जस्ट लाइक कि आप शिमला मिर्च, गाजर को बहुत अच्छे से कद्दूकस करके इसमें आप डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने लिया थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल, हाथ में लगाया और छोटे-छोटे लोई लेके छोटी सी टिक्की के साइज़ में हम टिक्की बनाएंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं लेंगे, अदरवाइज़ क्या होगा, जो कटोरी है उससे अगर बड़ा हो जाएगा तो उसमें आएगा नहीं। तो बिल्कुल नॉर्मल साइज़ की, छोटी साइज़ की टिक्की बनाएंगे हम।
तो इसी साइज़ के बनाएंगे और ये बन गया। अब हम देख लेते हैं कि ये बैटर सही से फूल गया है या नहीं। तो ये भी अच्छे से फूल गया है। उसके बाद मैंने लिया है एक कढ़ाई और तीन बॉल और ये नेट है। आपके पास में अलग जो नॉर्मल जाली होता है वो भी ले सकते हैं, उससे और अच्छा बन जाएगा बेशक। बल्कि अब कढ़ाई में हम डालेंगे पानी। पानी इतने कंसिस्टेंसी में डालेंगे ताकि वो उबलने के बाद, स्टीम होने के बाद पानी अच्छे से वो अब्जॉर्ब कर जाए, मतलब वो सूख जाना चाहिए। उसके बाद से मैंने ये जाल डाला जाली। मुझे पानी थोड़ा कम लग रहा था इसलिए मैंने पानी थोड़ा और ऐड की। अब ये तीन जो हमने कटोरियाँ ली हुई है इसमें डालेंगे cooking oil. अगर आपके पास में ग्रीसिंग बॉल है, सॉरी ग्रीसिंग ब्रश है, आप उससे कीजिएगा, मेरे पास में नहीं है इसलिए मैं हाथ से ही कर रही हूँ। इस तरह से हाथ के हेल्प से सारे कटोरी में जो है ऑयल है उसको अच्छे से फैला लेंगे। अब ये सूजी का जो थिकनेस है वो बिल्कुल परफेक्ट है। लास्ट मोमेंट में हम डालेंगे, जब बॉल में डालने से एक मिनट पहले इनो डालेंगे, मतलब हाफ चुटकी, हाफ चुटकी इनो, ज़्यादा इनो नहीं डालेंगे, हाफ चुटकी इनो डालेंगे। और उसके बाद से दो से ढाई चम्मच के हिसाब से जो idli का, सॉरी, जो सूजी का बैटर है उसको डालेंगे। सबसे पहले फर्स्ट लेयर सूजी का बैटर डालेंगे। तो इसमें डाल देती हूँ, थोड़ा मुझे कम लग रहा था इसलिए मैं ऐसे करके बिल्कुल बराबर कर देंगे हम। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो आलू की टिक्की बनाए हुए हैं, सेकेंड लेयर हम इसको रखेंगे इसके ऊपर इस तरह से। देन थर्ड लेयर में अगेन हम जो सूजी का बैटर बना रखे हैं उसे डालेंगे और इस हिसाब से हम सूजी को डालेंगे ताकि वो फूलने के बाद ज़्यादा जो बॉल है उससे ऊपर ना चला जाए। इसलिए हाफ जितनी भी कटोरी की साइज़ है उसे आधा में हम बैटर डालेंगे ताकि वो फूलने के बाद ऊपर तक अगर आ सके तो वो बाहर ना जाए।
गैस का फ्लेम ऑन करते हैं और कढ़ाई को चढ़ा दिया मैंने। देन इसमें जो तीन जालियाँ हैं, उन तीन जाली पे ही हम ये जो कटोरियाँ हैं सूजी के बैटर वाली, इसको हम आराम से रख देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल नॉर्मल करेंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे। नॉर्मल फ्लेम पे इसको हम 10 मिनट तक इसको कुक करेंगे। इसमें एक छोटा सा तौलने वाला है, उसको मैंने रुमाल में कवर करके इस थाली के ऊपर रख देती हूँ, इसलिए ताकि ये जो पानी जब उबलता है ना तो स्टीम से ये इधर उधर भागते हैं, तो ये इसके ऊपर हैवी चीज़ कुछ रख देंगे तो वो भागेगा नहीं, इधर उधर नहीं जाएगा। अब मैं एक स्टिक से देख लेती हूँ कि ये सही से कुक हो गया है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी स्टिक में नहीं लगा हुआ है, दैट मीन्स कि बहुत अच्छे से वो कुक हो गया है। नाइफ्स में भी मैं करके दिखा रही हूँ आपको, देख सकते हैं बिल्कुल प्लेन है। अब गैस का फ्लेम को बंद करते हैं। देन ये सारे जो कटोरियाँ हैं इसको निकाल लेंगे और पाँच मिनट के लिए बाहर रख देंगे इसको ठंडा होने के लिए। अदरवाइज़ गीला रहेगा तो ये सही से निकलेगा नहीं, थोड़ा सा, ताकि बॉल से आराम से छोड़ दे वो। देख सकते हैं बिल्कुल भी हाथ में नहीं लग रहा है, ये बहुत अच्छे से स्टीम हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। एक चाकू के हेल्प से किनारे से इस तरह से करेंगे ताकि अगर नीचे ये चिपका भी होगा ना तो वो छोड़ देगा। वैसे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपका, बॉल से जब निकालूंगी तो वो पता चल जाएगा। देखते हैं चिपका है या नहीं चिपका, वैसे नहीं चिपकता है ये। ऐसा डैप करेंगे, देखिए इजीली निकल गया और बहुत ही फ्लफी सा हो रखा है ये, देख रहे हैं।
तो रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। देख सकते हैं कितनी सुंदर सी एकदम ताज़ी सूजी का idli बनके तैयार है। अब इसे चटनी के साथ चाहें तो चटनी के साथ, सांभर के साथ चाहें तो सांभर के साथ, अगर नहीं कुछ है तो ऐसे भी आप खा सकते हैं। बिकॉज़ कि इसमें जो हमने स्टफिंग भरी हुई है, आलू की जो टिक्की भरी हुई है, उसमें वो सारे चीज़ डले हुए हैं, तो इसमें चटपटा ऑलरेडी ये है, तो आप ऐसे सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म। तो रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे मोटिवेशनल नहीं मिलेगा कि मैं आगे भी बनाऊं आप लोगों के लिए रेसिपी। तो प्लीज़ अगर रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करके बताइएगा। अब मैं इसको बीच से कट करके आपको दिखा रही हूँ, जो आलू का स्टफिंग है वो कैसे अंदर से पूरा अच्छे से इसमें बैठ गया है। तो है ना बहुत इजी और जल्दी बनने वाला रेसिपी। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ में। आशा करती हूँ आप लोगों की ये रेसिपी पसंद आई होगी। मुझे तो ये सॉस के साथ या चटनी के साथ में पसंद आते हैं। अगर आप लोगों के साथ, आप लोगों को सांभर के साथ पसंद है तो आप सांभर के साथ में इसको यूज़ कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। Thank you.